आज तक की बोट यात्रा चल रही है सोन नदी में हलाकि ये नद है मैं पहले ही बता चुका हूँ इंद्रपूरी बाराज के बाद अब हम आप पहुचे हैं डेहरी ओन सोन जहां हम जन्ता से आने वाले बिधान सवाचुनाओं में उनके मुद्दों पर बातचीत करेंगे आज बोरो हाकी मुजेगा पंदनाँ हूपी बोजेगा चलकत आजा गी आज पिलनाँ वोट यात्रा के दौरान हम आप पहुचे हैं डेहरी आन सोन देहरी आन सोन का मतलव हुआ देहरी का मतलव हुआ भोजपूरी में घर और आन सोन यानि सोन नदी के किनारे ये बसा देहरी आन सोन एक शहर है एक पूरा विधान सबा है यहां की जनता है यहां पर आप देख सकते हैं कितनी भारी संख्या में जनता यहां पर उपस्थित है दस वर्सों में क्या विकास हुआ चौदो महिने में केंद्र सरकार की नरेंद्र वोधी सरकार ने क्या किया इन तमाम मुद्दों पर हम इसे बातचीत करेंगे ये बताइए कि इस बार के चुनाओं में क्या मुद्दे होंगे यहाँ डेहरी अंसोन में इसे सबसे बड़ा जो एहम मुद्दा यहाँ का है वो हमारा वो डेहरी डालमेन है यहाँ पर फैक्टरी बंद होने कारण बहुत सारे लोग बिरुजगार हो गया है उसके बाद यहाँ पर कोई भी एक्टरी नहीं लगा है और कोई ही कासे काम नहीं हुआ है कि इन पर भाद की काम यहाँ ब यहाँ जिसे बच्चे लोग को पढ़ने में दिक्कती होती है आज के आधुनिक युग में बिजली हमारे बहुत ही अधार के काम करती है और यहाँ वही अधार यहाँ गाइब है बिजली की स्थिती थोड़ी बहुत ठीक हुई थी लेकिन पिछले एक दो महीने से इस्थिती काफी खराब हुई है और इसके चलते लोगों को काफी दिखते आ रही है यह सोचने वाली बाते सकार के लिए कि जो जो चुनाव नजदीक आते जा रहा है बिजली की स्थिती खराब होते जा रही है कलकतवा सहरिया हो की हुजई है ना अब हम बात करते हैं कि राजनीती की लालु यादो और नितिश कुमार एक साथ मिलकर महागडबंदन बना का चुनाव लड़ रहे हैं बहरी के जनता इसके बारे में क्या सोचती है फायदा नहीं दिखाई दे रहा हमको दो फायदा नहीं दिखाई दे रहा हमको दो फायदा नहीं दिखाई दे फायदा नहीं बलकि उनका घाटा है लालु नितिश का वो दोनों जंगल राज लाकर करके वो पाट्टू लान दिया फिर अपारंट करती जालू जी और नितीज जी के साथ होने से जो दो धूरी एक साथ हो गया है नौर्थ और साउट जिसे पोल का आजाता एक साथ कभी मिल नहीं सकता उसी तरह एक जंगल राज और एक काते हैं अपने आपको कि मांगदसन और बिहार को विकास करने की जो चंपता रखने वाले ज ध़्यों मिल लेकिन फिर दुम के फिर चनँ सबार है यहां विधायक है पिछले पांच वर्सों से लगातार हम भी देखते रहे हैं बिधान सभा में वो शराब बंदी को एक परमुख मुद्दा बनाती रही है और उनका कहना है कि शराब बंदी होनी चाहिए पूरे बिहार में यहां की जनता क्या उनसे सहमत है की हूले है साया सारी की हूले है के हूँ लई है साया सारी के हूँ लई है कंग ना हाँ के हूँ लई है कंग ना हो के हूँ लई है ना हमरी मात के से नुरवा हो के हूँ लई है ना पुछले 10 वर्सों से नितीश कुमार बिहार के मुखमंत्री हैं और उन्हें विकाष पुरूस भी कहा जाता है काफी काम करने का डावा भी किया गया है जनता क्या बोलती है इसके बारे में पूछते हैं कि नितीश कुमार कैसे मुखमंत्री है नितिश कुमार बढ़या मुखमंत्रे हैं जो हमारे देश के लिए सिख्छा की ओर या गाओं के रोजगार या हर छेतर में वो सोच रहे हैं अपने बार में हम जनता के विकास के लिए और वगरा अगरा ऐसा मुखमंत्री पिछले कई सालों से नहीं बना है कि हाँ जितने भी अंदोलन चाहे सिख्छा की छेतर में तीचर लोग गया हो चाहे आसा करकरता गई हो चाहे ए नम गई हो उनको पानी के फुहारा दे करके और देह पर लाठी बरसाने का काम किया है ये ताना सा अदली गरीब विरोधी जिस तरह से मुखमंत्री का कुरसी दे करके आया पमान पूरे बिहार को किया है दली तोक सा साथ उसका जवाब मुथ तोड़ जनता देगी अच्छे मुखमंत्री नहीं है जो कि विवाओं के साथ बहुत ही खराब काम कर रहा है तरह तरह कि जितने वेकैंसीज है सब कंट्रेक्ट वेसिस पर लाकर उनके भविस् नितिश कुमार जी एक ड्रेम मुखमंत्री है और वो डिटेक्टर सीव चलाना चाहते हैं और ड्रीम वाले सीव खुआप देख सकते हैं अब पटल वा कुछ नहीं कर सकते हैं मुखमंत्री का कोई उमीद्वार बिहार में माल लिए नितिश कुमार अच्छे नहीं है तो और कौन हो सकता है बताईए आप सबसे अच्छे एंडिये के तरफ से मुखमंत्री में सबसे भारी उमद्वार रामिलास पासवान होंगे सुसील कुमार मोदी एंडिये के तरफ से एक नाम उभर के आ रहा है सुसील कुमार मोदी का नाम जो बेहतर मुखमंत्री हो सकते हैं तो ये जन्ता की राय है हम ये जानना चाहेंगे जन्ता से ये भी कि केंद्र में जो नरेंद्र मोदी की सरकार है जो पिछले 14-15 महीनों से काम कर रही है ये तमाम बाते हम यहां के जन्ता से पूछते है उस समय इतना विकास नहीं हो पाया तो इतना जल्दी है कि कम से कम समय उनको दिया जाए उसके बात धीरे-धीरे काम होगा इतना दिन से जो जकड़ा हुआ है वो धीरे धीरे जो है लाइन पर आएगा मेरे मुदी तो अच्छा काम किये हैं वागि यहां के निदिश कुमार जो दस साल पहले जो ललू जी को सरकार था उसमें होस्पीटाल अरोड जरजर हो गया था है निदिश में आया है तो इसमें अच्छा रोड हुआ होस्पीटाल अच्छा हो गया पुद्योग यहां पर 25 साल से लोग यहां पर घटबंदन की सरकार चल रही है उससे हमारा समस्या जो है बनिवे विरोजगारी की कि यह सबसे और अपराद की करण का बढ़ावा हो गया ह हमारे परहान मंत्री जंधन योजना जंधन योजना जो खलुआ है बैंक में अकांन क होई है यही उनका सबसे बड़ा काम हुआ है अभी तक चौद हम पैसा डलवा है सर इसमें कोई एक पैसा नहीं आ रहा है किंदर-सरकार से बारस तरकार से इसमें बस गरिउबों का पैस पर भी ध्यान देना चाहिए बोट यात्रा में डेहरी से बस इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहें आज तक